किसान भायो आज तक न्यू नस्तरी जितना भी गौवा पिलांट की जानकरी दिये है आज एक नया गौवा पिलांट की जानकरी फिर से देंगे ये गौबा सारी गौबा से हटके है पूरी जानकरी नेले के लिए हमारा यूटूब चैनल निव नर्शरी ओएद बंगोल के साथ जूरे रही है किसन सत्यों मैं कोलकता ओएद बंगोल से निव नर्शरी का तरफ से बोल लहूँ ये जो भराइटे आप देख रही है इसका नाम है जापनीस रेट डाइमोंड गौबा ए रेट डाइमोंड गौबा दो चीज के लिए मासूर है पहले इसमें नाके बोरबा सीड होती है दूसरा बात है इसकी कालर रेट कालर की होती है और स्वात की बात करें तो लाजबब है बाच्चा से बुड़े तक जिस तरह की अम्रोद खाने का मंग करता है ये फौल उसी टाइप का है इसकी साथ इसमें एक खुपसुरात सुगंदी मिलता है किसन सत्यो आज इस वीडियो में आपको सामने रेट डायमोन गौबा फॉल की काटिंग करके हम आपको दिखा रहे इसकी अंदर की सीट की मत्तरा, कालर और रोस की मत्तरा देख सकते है रेट डायमोन गौबा बाकी अमरुत फॉल से थोड़ा अनुखा होते है इसकी साथ-साथ गाच और पत्ता भी आलग होती है रेट डायमोन गौबा की फॉल पूरा राउंड सेथ में होती है इसकी बोजोन 300 गिरम की असपास होती है ओस बेंगल में किसन सत्यो हवा, पानी, मीट्टी और जाएगा की हिसाथ से बदल भी सकते है किसन सत्यो, रेट डायमोन गौबा की लो हाइडेंसिटी पिलांटेशन कर सकते है किसन, आप निवनास्चरी का तरीका से पिलांटेशन करेंगे तो आप 8 फिट बाइ 8 फिट लगा सकते है आप एक एकर में इस अमरूत की फार्मिंग करेंगे तो सासो पोंचास पिलांट की जोरूरा छे इस आमरूत की खेती करने के लिए लैंड की रिकॉर्मेंड राइती है पूरा जोमिन से धूप मिलने बाला ऐसा जोमिन आच्छा से पानी निकाल ले बाला दैवस्ता होना चाहिए वीडियो अच्छी लागी हो तो सारी लाइफ सास्क्राइब